हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की करंट अफेयर्स की क्लासेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज की जो करंट अफेयर्स की क्लास होगी उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ऐड किया गया है, तो पेन पेपर लेकर आप ज़रूर बैठें। चलिए बिना लाइक सब्सक्राइब और इधर उधर की बातें किए हुए डायरेक्ट मुद्दे पे आता हूँ। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, under which of the following किस मिनिस्ट्री ने, देखिए सीधी सीधी बात है कि डब्बा बंद जो खाद्य पदार्थ हैं उनकी हेल्थ स्टार रेटिंग शुरू की जाएगी। देखो रेटिंग मिलता है ना कि ये थ्री स्टार है, एसी फ्रिज वगैरह में, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में, कि ये इतना इलेक्ट्रिसिटी आपको बचत करेगा, ये थोड़ा सा क्या है बजट फ्रेंडली रेफ्रिजरेटर है, या फिर बहुत सारे जो गैजेट्स आते हैं इलेक्ट्रॉनिक उसमें ये लिखा होता है। तो अब ये रेटिंग भी देगा और आपको बताना है कि इसकी शुरुआत कौन सी मिनिस्ट्री करेगी। Ministry of education, ministry of health and family welfare, ministry of tribals या मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। देखो सिंपल सी बात है, एजुकेशन का इससे कोई लेना देना नहीं है, और ये जो नीचे दो हैं मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल्स और कल्चर, इसका भी कोई लेना देना नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर इसका जो है मॉनिटरिंग करेगा और रेटिंग देगा। B is the right answer. यहाँ से आप इसकी देख सकते हो इमेज भी देखिए, क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है आपसे। F S S A I का फुल फॉर्म क्या है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। बाय the way अगर आप इसको पढ़ोगे अच्छे से तो इसमें भी इसकी फुल फॉर्म दी गई है। वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, in which state of India will the S A F F, S A A F and national cross country athlete championship be held. यानी कि एस ए ए एफ और national cross country athlete champion Bharat के किस राज्य में आयोजित की जाएगी? केरला में, सिक्किम में, महाराष्ट्र या फिर नागालैंड में। इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से देख लीजिए आप, ये जो टूर्नामेंट है इसका आयोजन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से आप देख सकते हो इसकी इमेज भी यहाँ पे है, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी वहाँ पे चीज़ों को डिक्लेयर किया गया था, आप यहाँ से देख सकते हो। तो ये आपको किया जाएगा इंदिरा गांधी स्टेडियम इन कोहिमा। तो देखिए ये कोहिमा में होने वाला है, तो आप चीज़ों को रिलेट कर पाओगे। कोहिमा आपको मिलेगा नागालैंड में, यानी कि D is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। I B M, I B M जो है हाल में ही इन्होंने एक जो सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी है, इसे किस इंडियन सिटी में लॉन्च किया है? आंसर है पुणे, चेन्नई, हैदराबाद या बेंगलुरु में से कोई एक। तो आपको बताना है वो कौन सा सिटी है जहाँ पे इन्होंने जो साइबर सुरक्षा केंद्र शुरुआत की है इसकी। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये है बेंगलुरु। और याद रखिएगा इंडिया का सिलिकॉन वैली भी बेंगलुरु को कहा जाता है, और बेंगलुरु कहाँ आपको मिलेगा? बेंगलुरु आपको मिलेगा कर्नाटका में। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा, name the minister of state for culture and external affairs. आपको बताना है संस्कृति और विदेश राज्य मंत्री का नाम, राजमंत्री याद रखिएगा, जिन्होंने हाल में ही वंदे मातरम के लिए एक सिग्नेचर ट्यून जारी की है। जी किशन रेड्डी, अनुप्रिया पटेल, मीनाक्षी लेखी या अन्नपूर्णा देवी। इसका जो राइट आंसर है देखिए यहाँ से आप देख पाओगे, ये सिग्नेचर ट्यून वंदे भारतम की शुरुआत की गई है आज़ादी का अमृत महोत्सव के समय में, और इसमें जो मदर लैंग्वेजेस है, इंडिया में बहुत सारे लैंग्वेज हैं, इसको इन्होंने प्रमोट करने की कोशिश करी है। तो नीचे आपको कमेंट करके बता, देखिए एक और इम्पोर्टेंट बात है, ग्रैमी अवार्ड विनर जो है रिकी केज, इन्होंने और जो ऑस्कर कंटेनर है विक्रम घोष, इन्होंने जो है इसका ट्यून तैयार किया है। विक्रम घोष कोलकाता से आते हैं ये। तो आपको बताना है कि कौन से वो स्टेट मिनिस्टर हैं, तो उनका नाम देखिए मीनाक्षी लेखी है जी, C C yes, C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और मीनाक्षी लेखी न्यू दिल्ली से एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, नेम द, देखिए आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम बताना है जम्मू एंड कश्मीर का। देखिए ये शायद आप जब वीडियो देखोगे तो शायद आगे किन्हीं और का नाम आ जाए, बट ये फिलहाल के लिए जो है मनोज सिन्हा है, शायद आगे आपको कोई और नाम दिखेगा तो इस पर नज़र बना के रखिएगा। ये क्वेश्चन बहुत ही वी वी आई है और टाइम टू टाइम ये बदलता रहेगा क्योंकि शायद मनोज सिन्हा को हटा दिया जाए, तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। आगे बढ़ेंगे, यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल आसाम के पहले ये चीफ मिनिस्टर थे और इनके जगह पे अभी जो है हेमंत बिस्वा शर्मा को वहाँ पे लाया गया है चीफ मिनिस्टर के तौर पे, तो सर्बानंद सोनोवाल को सेंट्रल में मिनिस्टर के तौर पे रखा गया है। तो आपको बताना है कि किस संग्रहालय का इन्होंने उद्घाटन किया, ये जो ड्रेजिंग संग्रहालय है इसका उद्घाटन इन्होंने कहाँ पे किया है, विजयवाड़ा, विशाखापट्टनम, तिरुपति या नेल्लोर में। तो इसका राइट आंसर आप यहाँ से देख पाओगे, यहाँ से आप देख लो इनकी जो इमेज है, इन्हीं का जो आश्रम है ये उद्घाटन किया गया है और ये किया गया है विशाखापट्टनम में। बहुत अच्छी स्टेशन है, मैं बहुत बार जा चुका हूँ, बहुत नीट एंड क्लीन स्टेशन आपको देखने को मिलेगा। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, उससे पहले आप लोगों को एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं दे दूं। अगर आप AEES की तैयारी कर रहे हो, ATOMIC ENERGY EDUCATION की, तो हंड्रेड रुपीज़ में आप previous year question paper purchase कर सकते हो। अगर आप मेरे हैंड रिटन नोट्स लेना चाहते हो तो 449 में ये नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चार सौ निन्यानवे रुपये में नोट्स आपको मिल जाएगा। इसके लिए यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लीजिए, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस बैंक ने राकेश वर्मा को अपने बैंक के प्रबंधन निदेशक और कार्यकारी अधिकारी के रूप में फिर से, देखिए रिपीट किया गया है, इनको मंजूरी दे दी है? तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से आप देख ही पाओगे, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक यानी कि industrial development of India is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। आई और यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख पाओगे राकेश शर्मा की।
Recently which country abstain from voting on US sponsored UNSC resolution on Russia Ukraine conflict. तो देखिए रसिया यूक्रेन वॉर हो रहा था, इस पे अमेरिका ने यूएनएससी में एक प्रस्ताव लाया, तो कौन सी कंट्री थी जिसने वोट ही नहीं डाला, अपने आप को अब्सटेन कर लिया, जो है वहाँ वोट डालने से मना कर दिया। तो अमेरिका लाया था तो ऑब्वियसली ये तो पक्ष में ही वोट डालेगा, चाइना तो शायद नहीं भी हो सकता है, पाकिस्तान भी नहीं हो सकता है, तीनों ऑप्शन आपको मिलेंगे। बट यहाँ से आप देख पाओगे इंडिया ने ये काम किया है, इंडिया ने जो है अब्सटेन कर दिया कि ये वोट नहीं डालेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Which of the following to inaugurate health ministers post union budget webinar, यानी कि स्वास्थ्य मंत्रालय के केंद्रीय बजट वेबिनार का उद्घाटन कौन करेंगे? नरेंद्र मोदी, वेंकैया नायडू, ओम बिरला या फिर रामनाथ कोविंद यानी कि हमारे प्रेसिडेंट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पीएम मोदी, और यही इसके उद्घाटन को की जो काम है इसको पूरा करेंगे। आगे बढ़ेंगे। हाँ, भारत में निम्नलिखित में से किस देश में भारत के बाहर अपना पहला आईआईटी स्थापित करेगा? देखिए हम लोग जिसके साथ फ्रेंडली रिलेशन अच्छे से करते हैं उसी कंट्री में हम लोग आईआईटी स्थापित करेंगे। आईआईटी बहुत ही प्रेस्टीजियस है, जहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वालिटी के बच्चे हम लोग देते हैं, इंजीनियर्स निकालते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा यूए।